शनि देव के आगे दीपक जलाने से पहले बरतें ये पांच सावधानियां। हर शनिवार अगर आप भी भगवान शनि देव के मंदिर में दीपक जलाती हैं तो आपको इन नियमों का पालन जरूर करना चाहिए। बेशक पुराणों और शास्त्रों में महिलाओं को भगवान शनि देव को छूने और उन पर तेल चढ़ाने की अनुमति न हो, मगर महिलाएं भगवान शनि देव को प्रसन्न रखने और उनका आशीर्वाद पाने के लिए कुछ बातों का ध्यान रखकर उनकी अराधना कर सकती हैं। आपको बता दें कि भगवान शनि सूर्य देवता के पुत्र हैं। उनके क्रोध से स्वयं उनके पिता भी नहीं बच सके थे। इसलिए लोगों में हमेशा इस बात का डर होता है कि भगवान शनि देव कहीं उनसे नाराज न हो जाएं। ऐसे में बहुत जरूरी है कि आप भगवान शनि देव की आराधना करते वक्त इन पांच सावधानियों को जरूर बरतें। पहला नियम, बर्तन की धातु का रखें ध्यान। अगर आप भगवान शनि देव की आराधना कर रही हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि उनकी पूजा सामग्री को आप किस बर्तन में रखें। शनि देव की पूजा सामग्री को भूल से भी तांबे के बर्तन में न रखें। दरअसल शनि देव अपने पिता सूर्यदेव से दूर रहते हैं और तांबा सूर्य देव की पूजा के दौरान इस्तेमाल किया जाता है। शनिदेव को धातुओं में लोहा अतिप्रिय है और इसलिए उनकी पूजा यहाँ तक कि दीपक तक लोहे की धातु से बने दिए में ही जलाएं। महिलाएं भगवान शनि देव के सामने दीपक जला सकती हैं, मगर उन्हें टच किए बिना। दूसरा नियम, शनिदेव को प्रिय है यह रंग। भगवान शनि देव के आगे दीपक जलाना शुभ होता है। अगर आप भी उनके आगे दीपक जलाना चाहती हैं तो आपको ऐसा करने से पहले खुद साफ सुथरा रहना होगा। आप स्नान करके के साफ वस्त्र पहनकर ही ऐसा करें। भगवान शनि देव को साफ सफाई बहुत अधिक प्रिय है और इसी के साथ भगवान शनिदेव को काले और नीले रंग से बहुत प्रेम है। इसलिए अगर आप उनके पसंद के रंग वाले वस्त्रों में उनकी आराधना करेंगी तो यह आपको लाभ पहुंचाएगा। तीसरा नियम, दिशा का रखें ध्यान। शनि देवे की पूजा के दौरान दिशा का खास ध्यान रखें। वैसे भगवान शनि देव की पूजा के लिए सबसे शुभ दिशा पूर्व की है, लेकिन आप पश्चिम की ओर मुख करके भी भगवान शनिदेव की पूजा कर सकती हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि भगवान शनि देव को पश्चिम दिशा का स्वामी माना गया है। चौथा नियम, शनिदेव के दर्शन सिर झुकाकर करें। अमूमन देवी देवताओं के दर्शन करते वक्त या पूजा विधि निभाते वक्त हम उनके मुख की ओर देखते हैं। एकाएक हमारी आंखें भगवान की नज़रों से मिल भी जाती हैं, मगर जब आप भगव शनि देव के दर्शन करें तो ध्यान रखें कि आपको अपनी नज़रें झुकाकर ही उनकी पूजा करनी है। ऐसा केवल महिलाओं के लिए ही नहीं बल्कि पुरुषों के लिए भी है। ऐसा कहा गया है कि भगवान शनि देव की दृष्टि से अपकी दृष्टि मिलती है तो आपको उनके कोप का भागी होना पड़ता है। पांचवा नियम, शनिदेव का भोग। भगवान शनिदेव को अगर आप खुश करना चाहती हैं तो आपको उनके लिए हर शनिवार को काले तिल के लड्डू और खिचड़ी का भोग लगाना चाहिए। आप चाहें तो खाली काले तिल का भोग भी लगा सकती हैं। इन नियमों का पालन करने से शनि देव अत्यंत खुश होते हैं और आपके जीवन में खुशहाली बनी रहती है।